जैसे tark sakti ka swal है दोस्तों, मैंने tark sakti ka swal मैंने लिखा है दोस्तों। यहाँ दिया हुआ है कि नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। A B C D E F और जी केंद्र की ओर मुंह करके बैठ एक वृत्त में बैठे हैं और ताश खेल रहे हैं। कहता है ई पड़ोसी है ए और डी का। जैसे एक वृत्ताकार है दोस्तों, तो सबसे पहले हम एक ऐसे वृत्त बना लेंगे, ये वृत्त बना लेंगे और एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लोग बैठे हैं दोस्तों। कहता है कि ई पड़ोसी है ए और डी का, ई पड़ोसी है ए और डी का, तो इसे हम यहाँ लिखेंगे ई, जैसे ए लिख देंगे दोस्तों, ए पड़ोसी है, आ, जैसे कहता है कि ई पड़ोसी है, तो ई जैसे मान लिया पड़ोसी है, ठीक है, ई पड़ोसी है ए और डी का, इस टाइप से दिया हुआ है दोस्तों। नेक्स्ट जैसे दूसरा बोल रहा है दोस्तों, कह रहा है कि जी बीच में नहीं है एफ और सी के, मतलब एफ और सी के बीच में जी नहीं है, एफ और सी के बीच में। तो जैसे दोस्तों यहाँ लिख देंगे एफ और यहाँ लिख देंगे, अ, सी। कहता है एफ और सी के बीच में जी नहीं है, तो जी बाहर होगा। फिर कह रहा है एफ एकदम दाएं ए के है, एफ जो है एकदम, एकदम दाएं ए के है, मतलब ए के दाएं एफ है, ये हो गया दोस्तों। अब आगे है जैसे अगला बोल रहा है, यहाँ पे दिया हुआ है कि ए के है, तो अब जैसे यहाँ पे दिया हुआ दोस्तों कि जैसे बोल रहा है कि जी बीच में नहीं है, जी बीच में नहीं है, तो जी दोस्तों बाहर यहाँ होगा, इसके बीच में तो है नहीं। तो यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा जैसे सी, अ, सी तो है दोस्तों, यहाँ हो जाएगा जैसे एफ है और सी है, तो इसके बीच में दोस्तों आ जाएगा बी, इस टाइप से दोस्तों बना, इस टाइप से रखा गया दोस्तों। अब दोस्तों इसे सवाल है, सवाल को सॉल्व करेंगे इसी पर। कहता है कौन सा एक दूसरे के बगल में बैठा हुआ जोड़ा नहीं है, कौन सा जोड़ा है जो एक दूसरे के बगल में बैठा हुआ नहीं है। तो इसमें हम दोस्तों लिखेंगे जैसे आंसर में, जैसे कौन सा एक जोड़ा है जो बगल में बैठा हुआ नहीं है, जैसे ऑप्शन में दिया हुआ है दोस्तों। अब जैसे दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है, कहता है कौन सा एक दूसरे के बगल में बैठा हुआ जोड़ा नहीं है। तो पहले ए बी देखेंगे दोस्तों, तो ए और बी ये बगल में बैठा हुआ नहीं है क्योंकि बीच में एफ है दोस्तों।
तो और सी बी तो सी बी एक दूसरे के साथ बैठा हुआ है तो ये डी ई डी ई भी एक दूसरे के साथ बैठा है जी डी जी और डी ये भी एक दूसरे के साथ बैठा है, लेकिन बी ए जो है एक दूसरे के साथ नहीं बैठा हुआ तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ए नंबर, यानी ए बी इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। इस टाइप से दोस्तों ये आंसर हुआ। अब आगे इसे दोस्तों दिया है, नंबर दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे बोल रहा है कि बी के पड़ोसी कौन है, सी एवं डी, एफ एवं सी, ए एवं एफ, डी एवं ई। तो हम दोस्तों इसमें देखेंगे कि सी का पड़ोसी जो है, बी का पड़ोसी यहाँ बी है, एफ और सी है, कौन है, एफ और सी। तो इस टाइप से हम देखते हैं दोस्तों फिगर में एफ और सी जो है ये बी का पड़ोसी है, तो एफ और सी, बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है दोस्तों नंबर तीन है कि एफ की स्थिति क्या है, ए के एकदम दाएँ, बी के एकदम दाएँ, सी के दाएँ दूसरी और डी के दाएँ बाएँ तीसरी। इस टाइप से हम देखेंगे दोस्तों तो जैसे हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों, जैसे हो जाएगा आंसर कि <clears throat> जैसे दिया है यहाँ पे ये जैसे ए जैसे दिया है दोस्तों यहाँ कि एफ की स्थिति ए के दाएँ, ए के दाएँ, ए के एकदम दाएँ है, ये वाला एफ जो है ए के एकदम दाएँ है, तो ए नंबर होगा इसका। ये एफ है दोस्तों, यहाँ पे एफ है तो ए के ठीक दाएँ है, इसलिए ये आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट है जैसे यहाँ दिया है दोस्तों कि जैसे क्रम में बाएँ से दाएँ एक दूसरे के बगल में कौन बैठा है, बाएँ से दाएँ एक दूसरे में के बगल में कौन बैठा है, तो हम देखेंगे दोस्तों जैसे सी डी सी, तो सी डी सी ये तो नहीं होगा, ई डी जी तो ई डी और जी, ई डी जी ये जैसे दोस्तों ये भी नहीं होगा, <clears throat> फिर ई डी जी भी नहीं, बी जी सी तो बी बी जी और सी ये भी नहीं होगा, और F B C, F B C तो कहाँ एफ बी सी यही होगा दोस्तों, डी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप से दोस्तों ये हो गया। अब नेक्स्ट है दोस्तों इसे आगे जैसे दिया है कि कहता है कि किस, कहता है कि किस जोड़े में दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति के एकदम दाएँ बैठा है, मतलब दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति के एकदम दाएँ बैठा है, किस जोड़ा में है। तो ये हो जाएगा दोस्तों जैसे यहाँ पे हम लिखेंगे जैसे सी बी, तो सी और बी कहता है किस जोड़े में दूसरा व्यक्ति पहले व्यक्ति के एकदम दाएँ बैठा है, तो इसका दाएँ जैसे सी बी, सी बी दाएँ, दाएँ नहीं तो बाएँ, बाएँ है, और जैसे डी जी तो डी और जी, डी और डी यहाँ है, और जैसे डी और जी ये, ये भी नहीं होगा दोस्तों, तो हो जाएगा जैसे ई ए, ई और ए, यही हो जाएगा दोस्तों, ये नंबर आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप से दोस्तों हमने पांच सवाल को सॉल्व किया reasoing का। और अगला क्वेश्चन जैसे दिए गए क्वेश्चन में दिया गया है दोस्तों, कह रहा है कि असंगत को चुने, इसमें असंगत कौन है उसको चुनना है। पाँच, सात, ग्यारह, सत्रह, अठारह, पैंतीस। तो पहले हम दोस्तों यहाँ लिखेंगे, ऑप्शन में दिया हुआ है सात, ग्यारह, अठारह, पैंतीस। जैसे हम लिखेंगे पाँच, सात, ग्यारह, सत्रह, अठारह, पैंतीस, इस टाइप से हम पहले इसको लिख देंगे दोस्तों। उसके बाद से दोस्तों हम इसको करेंगे, जैसे लिखेंगे पाँच जोड़ दो सात, सात जोड़ चार ग्यारह, ग्यारह जोड़ छः, छः गया दोस्तों, तो सत्रह, सत्रह इसमें कितना जोड़ेंगे दोस्तों आठ, इसमें आठ जुटेगा तो हो जाएगा दोस्तों, अगर सत्रह में आठ जोड़ेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, तो इस यहाँ पच्चीस होगा दोस्तों इस टाइप से, तो अठारह मेरा गलत है। और जैसे पच्चीस, अब पच्चीस में जोड़ दस करेंगे तो हो जाएगा पैंतीस। तो इस टाइप से हम देखते हैं यहाँ पे दोस्तों कि अठारह हमारा गलत है, अठारह गलत है। इस टाइप से दोस्तों हम आंसर सी लगा देंगे, आंसर नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों हम देखते हैं। जैसे अगला क्वेश्चन दिया दोस्तों, कह रहा है कि बच्चों की एक कतार में कविता का स्थान दोनों सिरों से पंद्रहवां है, बताएं कि उस कतार में कितने बच्चे हैं। तो दोनों सिरों से दोस्तों इसका स्थान पंद्रह है। तो हम इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों, तो लिखेंगे कतार में बच्चों की संख्या पहले निकाल देंगे। क्या करेंगे, दोनों ओर से जोड़ के एक घटा देंगे, इसमें यही करना है। तो जिसे हम लिखेंगे कुल बच्चों की संख्या, यानी लिखेंगे कतार, यहाँ लिखेंगे कतार में कुल, कुल बच्चों की संख्या, बच्चों की संख्या बराबर, इसमें कुछ करना नहीं होता दोस्तों, सिर्फ क्या करना होता है कि दोनों सिरों को जोड़ देंगे और इसमें एक घटा देंगे। तो इसमें हो जाएगा पंद्रह जोड़ पंद्रह माइनस वन हो जाएगा बराबर तीस घटाओ एक बराबर उनतीस। इस टाइप से दोस्तों हमारा आंसर उनतीस आ गया, ये हमारा आंसर हो गया। इस टाइप से हमने दोस्तों इसको बताया। और अगला सवाल आप देखते हैं दोस्तों। अब इससे दोस्तों सवाल है कि यदि m गुना L का अर्थ है कि m L का भाई है, एम एल का भाई है। एम माइनस एल का अर्थ है कि एम एल की बहन है। एम भाग एल का अर्थ है एम एल का पुत्र है। यदि एम एल का भांजा है तो कौन सा संबंध सही होगा? तो दोस्तों हम इसमें सबसे पहले हम देखेंगे डी को, डी ऑप्शन को लेके देखेंगे दोस्तों। जैसे डी ऑप्शन में कह रहा है दोस्तों, जैसे ऑप्शन नंबर डी हम रखते हैं कि एम भाग के माइनस एल, इस टाइप से दिया है दोस्तों। तो हम देखते हैं, कहता है कि एम भाग के, जैसे एम भाग के कहता है कि एम पुत्र है के का, जैसे लिखेंगे एम पुत्र है, पुत्र है, है के का, के का पुत्र एम है, एम पुत्र है के का, एम भाग के का अर्थ होता है कि एम पुत्र है के का, तथा, तथा हम लिखेंगे दोस्तों के माइनस एल है तो हम लिखेंगे के माइनस एल यानी के माइनस एल। इसका मतलब होता है दोस्तों कि दिया है, इसमें भी दिया है कि M minus L, M minus L, M minus L का अर्थ होता है कि एम एल की बहन है, माइनस है तो यहाँ के माइनस एल, के माइनस का अर्थ होता है दोस्तों जैसे दिया है, अब के माइनस एल तो के माइनस एल बराबर हम लिखेंगे दोस्तों कि के बहन है एल का, यानी के बहन है एल का, इस टाइप से दोस्तों एल का है। अतः हम देखते हैं दोस्तों यहाँ पे डी ऑप्शन में मेरा आंसर आ गया दोस्तों, आगे चेक करने का कोई ज़रूरत भी नहीं है। तो लिखेंगे दोस्तों हम यहाँ पे एम, एम, एम जो है ना भांजा है, एम भांजा है, भांजा है एल का, एम भांजा है, एम भांजा है एल का। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे, इसका आंसर हम लिखेंगे कि जैसे एम भाग के माइनस एल, यही आंसर होगा दोस्तों। इसका मतलब है कि डी नंबर हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, ये डी नंबर हमारा ऑप्शन सही होगा। इस टाइप से हमने देखा दोस्तों कि ये दिया हुआ है, इस टाइप से हमने reasoing को सॉल्व किया। अब आगे क्वेश्चन है दोस्तों, जैसे जैसे अगला दोस्तों है reasoing का सवाल। अगला सवाल है किसी सांकेतिक भाषा में P E N G I L को T I T I R G M P लिखा जाता है तो उसी भाषा में डी ई ए आर को किस प्रकार लिखा जाएगा। इस टाइप से ऑप्शन दिया है दोस्तों। तो सबसे पहले हम दोस्तों इसको लिखेंगे, आंसर में लिखेंगे, ये तो ऑप्शन है तो आंसर में लिखेंगे दोस्तों हम इसमें कि जैसे क्वेश्चन तो हो गया दोस्तों, जैसे आंसर लिखेंगे दिया है ऐसे पी E N G I L. अब इसमें दोस्तों हम लिखेंगे जैसे ये इसका दिया है टी, इसका दिया है आई, इसका दिया है आर, इसका दिया है जी और इसका दिया है एम और इसका दिया है पी। इस टाइप से दोस्तों दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे दोस्तों ये जो है यहाँ दिया हुआ है तो यहाँ पे दोस्तों जी हो जाएगा, सी हो जाएगा, ये सी होगा और यहाँ भी सी होगा, इस टाइप से होगा दोस्तों। यहाँ मिस्टेक हो गया दोस्तों। अब जैसे यहाँ पे दिया हुआ है पेंसिल, अब क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम देखेंगे कि इसमें जोड़ चार हुआ है, चार जोड़े हैं इसमें दोस्तों, इसमें जोड़ चार हुआ है, इसमें भी जोड़ चार हुआ है, इसमें भी चार जोड़ा है, इसमें भी जोड़ चार हुआ है क्योंकि चौदह चार अठारह और तीन चार तीन सात, इसमें भी जोड़ चार हुआ है दोस्तों। इस टाइप से हम देखते हैं दोस्तों कि इसमें भी जैसे नौ है तो नौ चार तेरह, मतलब यहाँ भी जोड़ चार है। और यहाँ है दोस्तों जैसे इसमें भी चार यानी सोलह चार, जैसे यहाँ बारह बारह चार सोलह। उसी टाइप से दोस्तों हम दूसरा देखेंगे, दिया हुआ है कि डियर, डी ई ए आर, इस टाइप से दोस्तों दिया हुआ है। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसमें जैसे चार है, जैसे डी चार होता है तो चार में चार जोड़ेंगे तो आठ, आठ पे एच आता है, तो यहाँ हो जाएगा दोस्तों एच ई है, ई में चार जोड़ेंगे दोस्तों, ई पाँच पे आता है, जैसे चार पे, ये पाँच पे, एक पे और ये अठारह पे आता है, तो पाँच पाँच चार नौ, नौ पे आई आता है। उसी टाइप से ए है तो इस पे दोस्तों आ जाएगा, जैसे ए है तो इसमें एक में चार जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा, तो इसका ई हो जाएगा। और अट्ठारह पाँच तेईस, तेईस, तेईस पे आता है दोस्तों इसे डब्लू आता है। इस टाइप से दोस्तों हम, हमने देखा कि H I E W, H I E W होता है। इसमें ऑप्शन में देखेंगे दोस्तों कि एच आई ई डब्ल्यू, इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों। इस टाइप से मैंने इसको सॉल्व किया दोस्तों, इस क्वेश्चन को सॉल्व किया, इसका आंसर बी हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन बी दिया हुआ है। आगे क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, जैसे अगला क्वेश्चन दिया हुआ दोस्तों, कहता है कि यदि पश्चिम पूर्व को पूरब कहा जाए तथा उत्तर पश्चिम को पश्चिम कहा जाए तो उत्तर को क्या कहा जाएगा, ये बोल रहा है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले दोस्तों हम एक लाइनिंग ऐसे खींच देंगे, ये उत्तर होता है और ये दक्षिण होता है, ये हो जाएगा पूरब और पश्चिम हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जैसे हम यहाँ लिखेंगे उत्तर, जैसे यहाँ लिख दिए, जैसे यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों इस टाइप से बोलता है कि यदि दक्षिण पूर्व को, दक्षिण पूर्व है, बोलता है कि दक्षिण पूरब, ये जैसे हो गया दोस्तों, और इधर से हो गया, इस टाइप से हो गया दोस्तों। कहता है दक्षिण पूरब, दक्षिण पूरब है दोस्तों। अब जैसे इसी में दिया हुआ है, पहले हम यहाँ पे एक बना लेते हैं, जैसे ये हो जाएगा हमारा दोस्तों, यहाँ पे हो जाएगा जैसे ये हो जाएगा उत्तर, ये उत्तर हो जाएगा, ये दक्षिण हो जाएगा दोस्तों, ये पूरब हो जाएगा और ये पश्चिम हो जाएगा। इस टाइप से दोस्तों हो जाएगा। अब जैसे दोस्तों यहाँ दिया हुआ है कि यहाँ पे दिया हुआ है कि इस टाइप से दिया है, और फिर क्या कहता है कि पूरब उत्तर जो है दोस्तों उत्तर पश्चिम हो जाता है। यही पूरब जो जैसे है पूरब, ये पूरब है, जैसे पूरब उत्तर, ये उत्तर है दोस्तों, उत्तर दिया है, उत्तर इस टाइप से दिया है दोस्तों, उत्तर। तो इस टाइप से हम देखते हैं दोस्तों कि जैसे ये हो गया पूरब और दक्षिण, ये पश्चिम होगा दोस्तों, ये पश्चिम होगा। तो पश्चिम हो गया दोस्तों, तो पश्चिम दिया हुआ है और उत्तर दिया हुआ है। जब पश्चिम उत्तर क्या हो जाता है, उत्तर पश्चिम हो जाता है, उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम हो जाता है दोस्तों। इस टाइप से उत्तर पश्चिम हो जाता है। तो इस टाइप से हम देखते हैं दोस्तों कि इसमें जो आंसर हो जाएगा, तो इसमें कहता है कि उत्तर पश्चिम को पश्चिम कहा जाता है, उत्तर पश्चिम को, उत्तर पश्चिम को पश्चिम कहा जाता है, कहा जा जाए तो उत्तर को क्या कहा जाएगा, तो ये उत्तर पश्चिम कहा जाएगा दोस्तों। इसको, इसको दोस्तों उत्तर पश्चिम, पश्चिम कहा जाएगा, ये उत्तर पश्चिम हो जाएगा दोस्तों। इसका आंसर डी नंबर। इस टाइप से दोस्तों हमने दस reasoing के सवाल को सॉल्व किया दोस्तों। और दोस्तों thank you, धन्यवाद। मैंने दस दस reasoing के सवाल को सॉल्व किया दोस्तों, आगे मैं फिर करूँगा। धन्यवाद।